हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज हमारे किचन में बनने वाले हैं daal tadka. इसको बनाना बहुत ही आसान है, तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। तो ये मैंने लगभग एक गिलास जितना चने की दाल लिया है, जिसमें मैंने दो तीन पानी से बहुत अच्छे से धो लिया है। तो चलिए अब इसे हमको बनाना शुरू करते हैं। तो हम इसे पहले कुकर में डाल ले रहे हैं। सारे दाल को इसमें डाल लेने के बाद में फिर हम इसमें ये दो तेज़पत्ता, स्वाद अनुसार नमक और डेढ़ चम्मच हल्दी डाल के हमें कम से कम इसे तीन से चार सीटी लगा लेना है। और इसमें पानी बहुत इम्पॉर्टेंट है, तो मैंने एक गिलास डाल लिया है। तो लगभग मैंने ढाई गिलास पानी डाला है। उसको सीटी लगा लेंगे, तब तक मसाले की तैयारी कर लेते हैं। तो ये मैंने थोड़े से लहसुन, अदरक और दो हरी मिर्चें ली हैं, मैं इसे कूट लूँगी। और जब आप तड़का बना रहे हो आप तभी ही इसे कूट के तैयार करें, क्योंकि ये फ्रेश अच्छा लगता है। तो ये देखिए, तब तक हमारा दाल बिल्कुल तीन चार सीटी लगने के बाद बिल्कुल गल चुका है। ये देखिए, मैं आपको चेक करके दिखाती हूँ। देखिए बहुत अच्छे से ये गल चुका है। तो फिर अब हम इसे थोड़ा सा फेंट लेंगे, क्योंकि ये थोड़ा दाने दाने जैसा दिख रहा है। तो ये देखिए, मैं चलाने वाले से ही मैं इसे बहुत अच्छे से इस तरह मैश करके बिल्कुल दाल की तरह तैयार कर लेती हूँ। आपको भी बिल्कुल इसी तरह से दाल को तैयार कर लेना है फेंट के, ताकि ये दाल जैसा थोड़ा दिखने लगे। चलिए हम इसे इसका तड़का तैयार करते हैं। तो ये मैंने एक कढ़ाई में दो चम्मच तेल डाल करके गरम कर लिया था। इसमें मैंने थोड़ी सी हींग डाली है। ये आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच पीली वाले सरसों और जो अदरक लहसुन हमने फ्रेश कूटा था मिर्ची वो, और मैंने इसमें एक सूखी लाल मिर्च डाली है। अब हमें इसे बिल्कुल भून के तैयार कर लेना है और हमें इसे तब तक भूनना है जब तक ये बिल्कुल ब्राउन कलर का ना हो जाए तब तक। देखिए, सबसे मेन इंपॉर्टेंट होता है मसालों की खुशबू और मसालों का टेस्ट। ये हमें तभी मिलता है जब हम इसे फ्राई करते हैं और बिल्कुल इसे तब तक फ्राई करते हैं जब तक कि ये पूरे अपना फ्लेवर पूरे हमें सब्ज़ी या दाल कुछ भी बना रहे हो उसमें ना आ जाए। ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो ये देखिए, ये बिल्कुल हमारा तड़का भुन के तैयार हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे एक कटा हुआ प्याज। ये मैंने बिल्कुल महीन नहीं काटा है, बस मैंने इसे थोड़ा सा काट लिया है। ये बिल्कुल उतना ज़्यादा बारीक नहीं है, ये ऐसे ही अच्छे लगते हैं। फिर अब हमें इसे भी बिल्कुल तड़के की तरह भून के तैयार कर लेना है, बिल्कुल इसे भी ब्राउन कर लेना है। आप बिल्कुल भी जल्दी ना करें, क्योंकि मसाले जितने अच्छे से भून के तैयार होते हैं, आपको सब्ज़ी या कुछ भी आप जो बनाते हैं वो उसका टेस्ट उतना ही अच्छा आता है। तो बिल्कुल भी हड़बड़ाएँ नहीं, बिल्कुल ध्यान से आराम से बनाएं। ये देखिए, हमारा प्याज बिल्कुल भून के तैयार हो चुका है। अब हम इसमें एक छोटा टमाटर डालेंगे काट के।
और हमें इसे भी बिल्कुल फ्राई कर लेना है। हमें भी इसे बिल्कुल तब तक फ्राई करना है जब तक ये बिल्कुल सॉफ्ट ना हो जाए, आपस में ये मिल ना जाए। तो उसके लिए मैंने इसमें थोड़ा सा, बिल्कुल थोड़ा सा मैंने नमक डाला है, क्योंकि हमने दाल में भी नमक डाला था तो इसमें थोड़ा कम ही डालें, नहीं तो फिर नमक ज़्यादा हो जाएगा। जो मैंने बिल्कुल थोड़ा सा नमक डाला है ये सिर्फ टमाटर के लिए, क्योंकि ये बिल्कुल अच्छे से गल के एक दूसरे में बिल्कुल मसाले अच्छे से फ्राई होके आपस में मिल जाएं, इसलिए मैंने थोड़ा सा नमक डाला और हम इसे फ्राई कर लेते हैं। ये देखिए बिल्कुल हमारा मसाला रेडी है। ये हमें कैसे पता चला, क्योंकि देखिए इसके साइड साइड से ये ऑयल रिलीज़ करना शुरू कर दिया है, आप देख सकते हैं। ये इससे पता चलता है कि हमारा मसाला बिल्कुल भुन के तैयार है। अब जब ये मसाला तैयार है तो चलिए अब हम इसमें अपनी दाल डाल देते हैं। ये देखिए हमारे दाल इसमें डाल देते हैं। अब पूरी दालें डाल दें एक बार में। उसके बाद में फिर आप इसमें, आपको अगर लगता है इसमें हमें इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करना चाहिए तो आप पानी ऐड कर सकते हैं, बट पानी आप थोड़ा गर्म यूज़ करें, क्योंकि ठंडा पानी डालने से फ्लेवर उतना अच्छा नहीं आ पाता है, इसलिए थोड़ा गर्म पानी यूज़ करें। तो मैंने कुकर में ही थोड़ा सा गर्म पानी ऐड कर लिया था, क्योंकि कुकर गर्म था और दाल गर्म थी, तो हमें पानी गर्म करने की ज़रूरत नहीं करनी पड़ी। और फिर ये देखिए मैंने सारा दाल इसमें डाल दिया है। अब हम इसको एक उबाल आने तक हमें इसको पकाना है, तब तक हम इसे बहुत अच्छे से इसको चला लें, मिक्स कर लें आपस में। एक उबाल आने तक हमें इसका वेट करना पड़ेगा। ये देखिए हमारे दाल में एक उबाल आ चुका है। ये दाल बिल्कुल बन के तैयार है, बहुत ये रेडी है। आप इसको देख सकते हैं, ये दिखने में कितनी अच्छी लग रही है, खाने में भी उतना ही टेस्टी लगती है। और जब एक बार ये बन चुका है तो अब हम इसमें ऊपर से हरा धनिया डाल देंगे। और हरा धनिया डालने के बाद में इसका टेस्ट दो गुना हो जाता है। और फिर हम इसे एक बार और चला लेते हैं हरा धनिया डालने के बाद, ताकि इसके जो फ्लेवर है आपस में मिल जाए। फिर जब ये बन के तैयार है तो आप इसे परोसें। आप इसे रोटी के साथ खाएं, चावल के साथ खाएं, पराठे के साथ खाएं और जिस किसी के साथ भी खाएं बहुत अच्छा लगता है। और daal tadka किसे पसंद नहीं होता, बच्चे बड़े सभी को daal tadka बहुत अच्छा लगता है। आप इसे किसी के भी साथ खाएं, आपको बहुत अच्छा लगेगा। ये देखिए बिल्कुल तैयार हमारा daal tadka। आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी आप ज़रूर हमें कमेंट करके बताएं।